हेलो गाइस, मैं हूँ प्रीति और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel I Q students point. And university of Delhi and school of open learning की तरफ से एक इंपॉर्टेंट नोटिस रिलीज़ किया गया है जो फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं, खास करके उनके लिए। तो देख लेते हैं इस नोटिस में क्या बताया जा रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ये नोटिस कहाँ से मिलेगा, आप सोल की ऑफिशियल वेबसाइट जो है उसको लॉगिन कर लेंगे। ऑफिशियल वेबसाइट लॉगिन करने के बाद आप यहाँ पे देख रहे होगे, यहाँ पे एक नोटिस आपको दिख रहा होगा, notice for U G C D E B I D करके, ठीक है। इस वाले नोटिस को जो है वो आपको डाउनलोड कर लेना है। तो इस पर क्लिक कर लेंगे हम और इस नोटिस को ओपन कर लेंगे, ठीक है। नोटिस ओपन करने के बाद देखते हैं इसमें क्या बताया जा रहा है आपको, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले तो क्लियरली मेंशन है कि ये जो नोटिस है वो किन के लिए है। ये नोटिस तो पहली बात ये जान लो कि काफ़ी पहले ही रिलीज़ किया गया था, बट हमारे पास अभी रिसेंटली आया है ये, ठीक है। तो new procedure for student enrolling in a open and distance learning, ठीक है। ये जो डिस्टेंस से स्टडी करना चाहते हैं, डिस्टेंस लर्निंग से, उन बच्चों के लिए है। और online programming form academic year 2024-25। तो देखो कई बार क्या होता था ना, जो स्टूडेंट्स हैं बहुत सारे, वो डिस्टेंस लर्निंग या फिर ऑनलाइन प्रोग्रामिंग वगैरह करना चाहते हैं, तो ऐसे में बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कि उनको प्रोग्राम ऑफ़र करते थे, ठीक है। लेकिन कई बार उसकी फ़ीस बहुत ज़्यादा ले लिया जाता था, कई बार वो ऑथराइज नहीं होता था यूजीसी से, ठीक है। ऐसे में बच्चों को बहुत लॉस होता था, बहुत नुकसान झेलना पड़ता था बच्चों को, ठीक है। तो अब ऐसे में जो यूजीसी है उन्होंने क्या किया है कि उन्होंने बोला है कि आप जो है एक आईडी बनाएंगे जिसको DEB ID बोला जाएगा, ठीक है। ये एक आईडी होगा जिससे कि बच्चों को जाना जाएगा, ठीक है। और ये DEB ID कैसे जनरेट होगा, तो जिन बच्चों के पास A B C I D होगा वो उसके थ्रू वो आप ये DEB ID मतलब जनरेट कर पाओगे। A B C I D क्या है आपका, अकेडमिक बैंक और क्रेडिट आईडी है, ठीक है। तो इसके थ्रू आप जो है अपना D B D E B I D generate कर पाओगे। A B C D I D कैसे आपको A B C I D जो है वो कैसे जनरेट करना है ये आप लोगों को पता ही होगा, बहुत सारे बच्चों ने ऑलरेडी जनरेट कर लिया होगा, ठीक है। जिन्होंने नहीं किया होगा तो मैं उस पर एक सेपरेट वीडियो बना दूंगी कि कैसे आप लोगों को जो है अपना ये जो आईडी है A B C I D वो जनरेट करना है। ये जो D B C I D होगी आपकी, ठीक है, ये जो है लाइफ लॉन्ग आपके लिए वैलिड रहेगा, ठीक है, ऑनलाइन लर्निंग के लिए या फिर जो ओ एल डी लर्निंग है उसके लिए, ठीक है, ओके। तो ये है आपका D B C I D आपके लिए, आप कैसे बनाओगे। जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो कि डिस्टेंस लर्निंग से स्टडी करना चाहते हैं या फिर कोई ऑनलाइन प्रोग्रामिंग वगैरह करना चाहता हो, तो ये उनके लिए है, ठीक है। कि आप लोग को कई बार क्या होता है, ट्रांसपेरेंसी नहीं रखी जाती थी, बहुत बार आ, बहुत सारी दिक्कतें आती थी, कई बार वो यूजीसी के थ्रू वैलिड नहीं रहता था, जिसकी वजह से आपकी जो डिग्री है वो उसकी उतनी वैल्यू होती नहीं थी। तो इस वजह से इन सभी चीज़ों को देखते हुए यूजीसी ने ये डिसीज़न लिया है कि अब से जो है आ, इस तरह से आप जब DEB-ID बना लोगे तो उसके बाद आप जो यूनिवर्सिटी में है वो यूजीसी के तहत वैलिड रहेगी वो यूनिवर्सिटी, ठीक है, और उसके बाद आप अपनी स्टडी प्रॉपरली कंटिन्यू कर पाओगे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट नोटिस था आप लोगों के लिए, जितने भी फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं खास करके उनके लिए। तो आप लोग जो है देख लीजिएगा इसको अच्छे से, समझ लीजिएगा। किसी को कोई डाउट रहे इस नोटिस को लेके तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं मेरे से। तो फ़िलहाल इस वीडियो में बस इतना ही guys. Thanks for the watching this and best of luck all.